नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। तो पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत अब अमेरिका के जनरल एटॉमिक्स के साथ 31 यानी कि 31 M Q nine B arm drones की डील को फाइनल करने की तैयारी कर रहा है और इनकी डिलीवरी भारत को 2025 के अंत में शुरू होगी। और इन 31 M Q nine B drones के लिए जो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट है वो अमेरिकी सरकार के पास भेज दिया गया है। और इस डील के तहत जो 15 सी गार्डियंस ड्रोन्स हैं वो भारतीय नौसेना को मिलेंगे और बाकी के जो आठ आठ ड्रोन हैं वो इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी में वितरित किए जाएंगे। और शुरुआती स्तर में इनमें जो स्वदेशी कंटेंट है यानी कि स्वदेशी सामग्री है वो 20% तक होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, गार्डन ऋषि बिल्डर्स ने घोषणा की है कि वो 28 जुलाई को अपनी पहली स्वदेशी रूप से निर्मित ऑटोनॉमस अंडर वाटर व्हीकल का प्रदर्शन करेगी। ये जो अंडर वाटर व्हीकल है वो बिना ऑपरेटर के लगातार पानी के नीचे चल सकती है और इसमें कई एडवांस सेंसर्स लगाए गए हैं जैसे कि डेप्थ सोनार, सोनार सिस्टम और मैग्नोमीटर्स। इसका इस्तेमाल इंटेलिजेंस, सर्विलांस और रिकग्निसेंस के अलावा माइन काउंटर मेजर्स और एंटी सबमरीन वॉरफेयर में किया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि भारतीय वायुसेना को पहला C-295 जो एयरक्राफ्ट है वो सितंबर के महीने में मिल जाएगा और इंडियन एयरफोर्स ने अब C-295 aircraft के स्पेयर के लिए सेंट्रल स्टॉक होल्डिंग डिपो का उद्घाटन किया है प्रयागराज में 24 इक्विपमेंट डिपो में। और ये जो फैसिलिटी है वो आने वाले C-295 aircraft को सपोर्ट करेगी और यहाँ पर स्पेयर पार्ट्स और जो इक्विपमेंट्स हैं उनका मैनेजमेंट किया जाएगा और इसका इस्तेमाल आगे इन नए एयरक्राफ्ट्स की मेंटेनेंस सपोर्ट के लिए भी किया जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय सेना ने Z Motion Autonomous System Private Limited के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है जो कि स्वदेशी रूप से बने Trinetra लॉइटरिंग म्यूनिशन की खरीद के लिए। आपको मैं बता दूं कि ये कंपनी पहले ही कुछ जो सैंपल यूनिट्स हैं उसे भारतीय सेना को दे चुकी है, जिसके कि भारतीय सेना ने ट्रायल्स किए हैं और ट्रायल्स के बाद यानी कि परीक्षण के बाद इनके नतीजे अच्छे आए हैं। कहा जा रहा है कि इनका ट्रायल हाई एल्टीट्यूड लोकेशंस में किया गया था। Trinetra की अगर बात करें तो ये एक हैंड लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशन है जिसका वजन 5.5 किलोग्राम है और ये 1 किलोग्राम का वॉरहेड ले जा सकता है। इसकी रेंज 15 किलोमीटर है और इसका एंड्योरेंस टाइम है 60 मिनट का। और इसका इस्तेमाल करने से भारतीय सेना की जो सर्विलांस और ट्रैकिंग क्षमता है वो भी बढ़ेगी और साथ ही साथ भारत अपने दुश्मनों के टारगेट्स को भी खत्म कर सकता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय सेना के आर्मी ट्रेनिंग कमांड के तहत सिमुलेटर डेवलपमेंट डिजाइन सिकंदराबाद ने VR आधारित इग्ला मिसाइल फायरिंग सिमुलेटर के इन हाउस विकास के लिए अपना 10वां पेटेंट हासिल किया है और साथ ही दोस्तों एक बड़ी उपलब्धि भी हासिल की है। इस अत्याधुनिक सिमुलेटर को भारत के पेटेंट कार्यालय के द्वारा पेटेंट किया गया है। VR आधारित यानी कि VR based IGLA missile firing simulator भारतीय सेना के भीतर प्रशिक्षण क्षमताओं को बढ़ाने के लिए एक बेहतर दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व करता है और इसे virtual reality based training simulator के तौर पर डिजाइन किया गया है। ये व्यक्तिगत यानी कि पर्सनल और टीम प्रशिक्षण अभ्यास दोनों का समर्थन करने के लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण के रूप में काम करता है। सिमुलेटर की पोर्टेबिलिटी इसकी बहुमुखी प्रतिभा को और बढ़ा देती है, जिससे इसे आवश्यकता के अनुसार अलग-अलग प्रशिक्षण वातावरण में तैनात किया जा सकता है। इसको इस्तेमाल करने वाले जो यूजर्स हैं वो केवल गनर, केवल टीम लीडर या फिर संयुक्त गनर और टीम लीडर प्रशिक्षण विकल्पों को भी चुन सकते हैं, जो कि सैनिकों को सीखने का अनुभव प्रदान करेगा। और इसकी फ्लेक्सिबिलिटी ये सुनिश्चित करता है कि प्रत्येक व्यक्ति और टीम को विभिन्न युद्ध स्थितियों के लिए अपने कौशल को निखारते हुए विशेष और बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, कहा जा रहा है कि भारतीय सशस्त्र बलों के पास इस वक्त ऑफिसर्स की कमी हो गई है। अगर भारतीय सेना की बात करें तो भारतीय सेना में करीबन दो हजार चौरानवे मेजर कम है और चार हजार सात सौ चौहत्तर कैप्टन कम है। और सबसे खास बात यह है कि किसी भी युद्ध के मोर्चे पर दोस्तों इन दोनों रैंक के जो ऑफिसर्स होते हैं वो इसे लीड करते हैं। 14 लाख पर्सनल वाली भारतीय सेना में 630 डॉक्टरों, तिहत्तर यानी कि 73 डेंटिस्ट और 701 नर्सों की भी कमी है। ये जानकारी संसद में भारत सरकार की तरफ से दी गई है। जो आंकड़े हैं वो ये बताते हैं कि भारतीय नौसेना और वायुसेना के पास भी इसी तरीके से रैंक के ऑफिसरों की कमी है। नेवी में 2617 लेफ्टिनेंट कमांडर और छोटी रैंक वाले ऑफिसरों की कमी है। वहीं भारतीय वायुसेना में 940 फ्लाइट लेफ्टिनेंट और 881 स्क्वाड्रन लीडर की कमी है। भारत सरकार की तरफ से कहा गया है कि मेजर और कैप्टन रैंक के ऑफिसरों की कमी कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से हुई है, क्योंकि सभी कैडर्स में कम भर्ती हुई, अधिकतर शॉर्ट सर्विसेज कमीशन के जरिए। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों, चाइना ने कंबोडिया में अपना एक विशाल चीनी नौसैनिक अड्डा बना लिया है। और आप सब जानते हैं कि इससे पहले चाइना का जिबूती में नौसेना बेस था और चाइना ने कंबोडिया के रेम नेवल बेस को तैयार कर लिया है। वहीं चीन और कंबोडिया का मानना है कि वो इसका इस्तेमाल नौसैनिक अड्डे के रूप में नहीं करेंगे। आपको एक चीज और मैं बता दूं कि दोस्तों, ये जो चीन का नौसैनिक अड्डा बना है ये भारत के अंडमान निकोबार द्वीप से कुछ सौ किलोमीटर की दूरी पर है। और आप समझ सकते हैं कि अगर चाइना के बॉम्बर रियाम नेवल बेस पर पहुंचते हैं तो वो अंडमान तक निशाना साध सकते हैं। वहीं अमेरिका को भी इस बात से काफी टेंशन हो गई है, क्योंकि चाइना की यहाँ पे सबसे बड़ी कमजोरी ये थी कि उसकी भले ही नौसेना अमेरिका से ज्यादा बड़ी हो गई हो, लेकिन चाइना के पास नौसैनिक अड्डे दुनिया भर में बहुत कम है। इसके मुकाबले अमेरिका के काफी ज्यादा है, इसलिए चाइना अपनी शक्ति को प्रदर्शित नहीं कर पाया है। थाईलैंड की खाड़ी के पास बने इस कंबोडियाई नेवल बेस से चीन को एक रणनीतिक बढ़त मिल सकती है। वहीं अमेरिका के एक खुफिया अधिकारी ने कहा कि अमेरिकी सरकार के अंदर इस बात को लेकर बहस भी चल रही है कि चीन इस नौसैनिक अड्डे का ठीक-ठीक करेगा क्या। ये दक्षिणी चीनी सागर या फिर हैनान द्वीप पर बने नेवल बेस से बेहतर है। और चाइना ने पिछले एक दशक में दक्षिण चीनी सागर में कई नौसैनिक अड्डे बनाए ताकि वो दक्षिण चीन सागर पर कब्जा कर सके। वहीं दोस्तों, रशिया अपने ब्रिक्स भागीदारों से अंतरिक्ष में एक नए Space Station स्थापित करने की बात कर रहा है। रॉसकॉस्मोस के महानिदेशक ने कहा कि मैं ब्रिक्स भागीदारों को एक पूर्ण विकसित मॉडल बनाने के लिए आमंत्रित करना चाहता हूं, जो कि रूसी ऑर्बिटल स्टेशन का हिस्सा होंगे। आपको बता दें कि रूसी ऑर्बिटल स्टेशन का पहला मॉड्यूल 2017 में लॉन्च किया जाएगा और इसका निर्माण 2032 तक पूरा हो जाएगा। इसे दो चरणों में बनाया जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, एनएसए अजीत डोभाल ने दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में ब्रिक्स के मित्र बैठक में हिस्सा लिया। कहा जा रहा है कि इस मीटिंग के दौरान साइबर सुरक्षा के मुद्दों पर विस्तार से चर्चा की गई। अजीत डोभाल ने कहा कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बिग डेटा और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जैसी विघटनकारी तकनीकों के आने से साइबर जोखिमों की गंभीरता तेजी से बढ़ेगी। उन्होंने कहा कि साइबर अपराधियों और आतंकवादियों के बीच भी कनेक्शन बन सकते हैं, जिससे कि वित्त पोषण, money laundering, lone wolf attack, सुरक्षित संचार के लिए साइबर स्पेस का इस्तेमाल करना शामिल है। यही वजह थी कि अजीत डोभाल ने कहा कि साइबर सुरक्षा से उत्पन्न चुनौतियों से निपटने के लिए सामूहिक प्रयासों की आवश्यकता बेहद जरूरी है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, कारगिल विजय दिवस 2023 की पूर्व संध्या पर जनरल मनोज पांडे ने दिग्गजों, वीर नारियों और वीरता पुरस्कार विजेताओं और द्रास और कारगिल के लोगों के साथ बातचीत की और उनका आभार व्यक्त किया। इस कार्यक्रम के दौरान सैन्य बैंड और लद्दाख की संस्कृति को भी प्रदर्शित किया गया। दोस्तों, वहीं अगली खबर चाइना से आ रही है। दोस्तों, चाइना ने आखिरकार अपने विदेश मंत्री किन गैंग को विदेश मंत्री पद से हटा दिया है और अब उनकी जगह पुराने वाले वांग यी को ही विदेश मंत्री नियुक्त किया गया है। दरअसल कई तरीके के मामलों में वे फंसे हुए नजर आ रहे थे और कहा जा रहा था कि उनका चक्कर किसी न्यूज़ एंकर के साथ चल रहा है। तो ऐसे में चाइना ने वांग यी को दोबारा से विदेश मंत्री नियुक्त कर दिया है। तो फिलहाल दोस्तों ये थे अभी तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के सामने कोई प्रश्न, जवाब, आपका कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नए वीडियो के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।